इस मॉड्यूल के अंदर हम देखेंगे कि एनिमल्स को प्रिजर्व करना क्यों ज़रूरी होता है। सबसे पहले कि एनिमल्स को हम शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म प्रिजर्व कर सकते हैं। अब जो एनिमल्स की प्रिजर्वेशन है ये इस वजह से इम्पॉर्टेंट होती है कि सम टाइम वो ऑर्गेनिज्म जिसको हमने प्रिजर्व किया है उसको एज ए रेफरेंस के तौर पर हमने यूज़ करना होता है। अब जब किसी एनिमल को एज ए रेफरेंस के तौर पर यूज़ करना हो तो ये ज़रूरी है कि उसको अच्छे तरीके से प्रिजर्व किया जाए और उसके तमाम जो मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स हैं उनको इंटैक्ट रखा जाए। इसी तरीके से वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट जो है इनकी प्रिजर्वेशन के लिए बहुत सारे मेथड्स हैं। अब हम डिस्कस करते हैं कि जो एनिमल्स हैं उनकी प्रिजर्वेशन की रीजंस क्या हैं। सबसे पहले टैक्सोनॉमिक रीजंस, क्योंकि ऑर्गेनिजम्स को जब हम आइडेंटिफाई कर रहे होते हैं तो उनमें से हम किसी एक एनिमल को एज ए रेफरेंस एनिमल या एज ए होलो टाइप हम सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको म्यूजियम के अंदर हम महफूज करवा देते हैं, इसको प्रिजर्व कर लेते हैं ताकि बाद में अगर कोई भी पर्सन, कोई भी टेक्सोनॉमिस्ट इस एनिमल के ऊपर स्टडी करना चाहता है या इस स्पेसिमन से रिलेटेड और इंडिविजुअल्स के ऊपर स्टडी करना चाहता है तो वो इस प्रिजर्व एनिमल को एज ए मॉडल के तौर पर इस्तेमाल कर सके। इसी तरीके से फॉर टेक्सोनॉमिक एग्जामिनेशंस या डिटेल एग्जामिनेशन, अगर हम इंडिविजुअल्स के बारे में डिटेल लेना चाहते हैं, हम जो है उसके ऊपर डिटेल स्टडी करना चाहते हैं, उसके मुख्तलिफ करैक्टर्स को स्टडी करना चाहते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि उस एनिमल को हम प्रिजर्व कर लें किसी ऐसे प्रिजर्वेटिव के अंदर जिससे उस एनिमल का कलर और उसके जो ऑर्गन्स हैं वो इंटैक्ट रहें। इसी तरीके से एनिमल को प्रिजर्व करना इस वजह से भी इम्पॉर्टेंट होता है कि सम टाइम जब एक रिसर्चर किसी भी एक पार्टिकुलर एनिमल के ऊपर स्टडी करना चाहता है तो ज़रूरी नहीं होता कि ये जो एनिमल जिसके ऊपर टैक्सोनॉमिस्ट इंटरेस्टेड है वो उसकी विसिनिटी के अंदर मौजूद हो या उस एनिमल की जो लोकेलिटी है वहाँ तक अप्रोच करना आसान हो।
इस वजह से वो टेक्सोनॉमिस्ट क्या करता है कि अगर जिस स्पीशीज के ऊपर वो काम करना चाहता है वो किसी भी म्यूजियम के अंदर मौजूद है प्रिजर्व फॉर्म के अंदर, तो वो उस म्यूजियम क्यूरेटर से राब्ता करता है और वहाँ से मटेरियल उधार लेता है और अपनी जो टेक्सोनॉमिक स्टडीज़ है उनको कंप्लीट करता है। इसी तरीके से म्यूजियम रिकॉर्ड के लिए एनिमल्स को प्रिजर्व किया जाता है। जितने भी इंटरनेशनल म्यूजियम्स हैं उनके अंदर उस इलाके की इवन जो है उस स्पीशीज से रिलेटेड जितने भी सैंपल्स होते हैं जो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से कलेक्ट किए गए होते हैं उनको महफूज किया जाता है। अब एनिमल को प्रिजर्व करने के मुख्तलिफ स्टेप्स क्या हैं? सबसे पहले एनिमल को किल किया जाता है, उसके बाद उसकी फिक्सेशन की जाती है उस एनिमल की बॉडी के अंदर जो रेस्पिरेशन का सेलुलर रेस्पिरेशन होती है या उसकी बॉडी के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, बैक्टीरिया हैं, उनको ख़त्म किया जाता है। उसके बाद ख़ास किस्म के जार्स के अंदर, बॉटल्स के अंदर उन एनिमल्स को ख़ास प्रिजर्वेटिव के अंदर रखकर प्रिजर्व किया जाता है। अब जो स्पेसिमेंस हैं ये मुख्तलिफ़ किस्म के हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल कुछ स्पेसिमेन ऐसे होते हैं जिनको कंप्लीटली किसी प्रिजर्वेटिव के अंदर डिप किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर हम हिस्टोलॉजिकल स्टडीज़ कर रहे हैं या फिर अनाटमी की स्टडी कर रहे हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि जो टिश्यू है उसको एक प्रिजर्वेटिव के अंदर मुकम्मल तौर पर वेट किया जाए। इसी तरीके से सम टाइम हमें एनिमल की स्किन चाहिए होती है और उस स्किन के साथ उसकी स्कल भी चाहिए होती है। कुछ स्टडीज़ के अंदर ये इंपॉर्टेंट होता है कि उस एनिमल्स का जो कलर है, उसकी जो स्किन है, वो अपनी ओरिजिनल हालत के अंदर मौजूद हो, ताकि उसके ऊपर या उसके अंदर जो इम्पोर्टेंट बोन्स हैं वो मौजूद हों, ताकि उस एनिमल के ऊपर स्टडी की जा सके। इसी तरीके से बहुत सारे जो एनिमल्स हैं उसका जो कंप्लीट स्केलेटन है बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि बहुत सारे जो टेक्सोनॉमिस्ट हैं उस एनिमल की जो स्केलेटन है उसकी बेस के ऊपर एज डिटरमिन करते हैं, उसकी अनाटमी को स्टडी करते हैं और मुख्तलिफ जो सैंपल्स हैं स्कल के या स्केलेटन के उनको कंपेयर करके जियोग्राफिक वेरिएशंस को स्टडी करते हैं।